हाज जी स्टुडेंट्स आज जैसी अपनी प्लस्टू क्लास इंग्लिश इलेक्टिव दे तीसरे चैप्टर माइ हाट लीप्स वैन आए बी होल्ड जिस पोईम नू के विलियम वर्ड्जवाथ ने लिख्या होया है इस पोईम दी comprehensive paraphrase अते explanation कवर करांगी एहे इस पोईम दी सीरीज दा सदा पहला वीडियो होएगा दा लिट्रेरी पेटल्स दा सदा तीसरा चैप्टर पोईम है जिस दा नाम है My Heart Leaps When I Behold दा लिट्रेरी पेटल्स दी पहली पोईम बोर्डर गार्ड असी अल्वेडी कवर कर चुके हां इस पोईम दे पोईम ने जी विलियम वर्ड्वर्थ ता सब तो पहला आपा इना दे बारे जो इंटोड़क्टी पराग्राफ लिख्या होया उसनू पढ़ लेने हां विलियम वर्डवर्थ दा बर्थ 1770 दे विच अते ना दी डेथ 1850 दे विच होई एना नुजी कुद्रत दा एक महान पुजारी केहा गया दा हाई प्रीस्ट ओफ नेचर एक ये के ना दा आदर किता गया क्लेम दा मतलब आदर देना किसे नूं अते अही कजेही पोईट सी अजेह transparen जिना दे बारे किया जंदा सी के ना दे विच ही क असदारन अन यूजवल सेंसिटिविटी हैlier समवेदन शीलता है कुद्रत दे प्रती sensitivity दा मतलब हो गया जी समवेदन शीलता के ओहू कुद्रत दे बारे बहुती समवेदन पूरवक हो के लिख दे सी He loved every object of nature its beauty and quietness with a rare intensity ओहू कुद्रत दे हार इक चीज नू प्यार कर दे सी उस दे विच उस दी सुन्दर्ता नू प्यार कर दे सी उना दे जिस तरह के ओहू शांत कुद्रत रहन दी है उना दे इस विहार नू बहुत ज़्यादा प्यार कर दे सी आते बहुत ही rare intensity दे नाल intensity दा मतल हूंदा बेटा तीबरता एक बहुत ही विलखन तीबरता दे नाल ओहू कुद्रत दी ब्यूटी अते इस दी कोईटनेस नू प्यार कर दे सी he was content not merely to rejoice he saw more deeply to find the secret springs of this joy हुन कुद्रत दे विच जड़ी उनानू खुशी मिल दे सी ओहू सिरफ खुशी ताकी सीमित नी सी रहन दी content दा मतल हूंदा बेटा satisfy या जिसनों आपा कहने है के संतुष्टोना सिरफ कुद्रत दे ब्यूटी नू देखे उखुश नी सी हूंदे ओहू इस दे विच दीब जानते सी ओहू डूंगा जाके यह जड़ी खुशीयां दे पेज सी springs of the joy यह जड़ी खुशीयां दे फ़ारें दे पेज सी उननों हो जानन दी कोशिश कर दे सी यह है खुशी कुद्रत किस तरह चुपी होई है he was a philosopher poet who could be the rare blend of thought and emotion convey the idea of the being that is in the clouds and in the air the divine essential that permeates all objects of nature philosopher poet थी के जी philosopher दा मतलब हूंदा है के दाशनिक जो के दशन शास्तर नाल जोड़या हूंदा है एदना दे poets से गे अथे ना दे विच thought अथे emotion दा विचार अथे जो feelings से गिया मनोपाव से गे उनना दा बहुत ही विलक्षन blend से blend दा मतलब हूंदा बच्चे ओ विश्रन क्योंना दीजे poetry आपा पड़िये तो दे विच thought अए emotion दा एक रियर blend मिलदा है जो आम तोरते होर poets दे विच नहीं मिलदा आते ओ जड़ा blend है ओ मिशनन है ओ सानू एहे विचार कनवे करदा है सानू दिन दे विचार के जो भी clouds या air दे विच कुद्रदिये चीजाने देखो clouds and air कोई ये ना दे विच divine essential मतलब कोई रभी चीज है divine essential दा मतलब हो गया के कोई दैवी चीज है जो के nature दे हार एक objects दे विच हार एक चीज दे विच permeates मतलब फैली होई है permeates दा मतलब होंदा बेटा spread फैले होना एथे लाइन के दा मतलब होंदा के ओ जड़ी nature दी प्रशंसा कर दे सी नेचर नू enjoy कर दे सी ओ सिरफ enjoyment तक की सीमित निसी रहा जान दी ओ इस nature दे विच कोई रभी शक्ती कोई दैवी शक्ती भी देख दे सी students मैं तो उनू दसना चाहांगा के मैं प्लस टू क्लास English Elective दे April and May दे syllabus दे काफी सारे चैप्टर्स तो अड़ना ला लड़ी शेयर कर चुक्या हां तो अड़ी बुक नूमबर वन Dear to All the Muses दे चारे चैप्टर जिना दे विच पहला चैप्टर Warrior Against Weeds 2nd चैप्टर अ Most Forgiving Ape 3rd चैप्टर A Young Turkish Catastrophe 4th चैप्टर A Tiny Century शामिल ने इना चैप्टर दी मैं सारी Comprehensive Explanation, Analysis अटे इना दे Question-Answers दे वीडियो तो अड़ना शेयर कर चुक्या हां इसे तरह तो अड़ी 2nd बुक The Literary Petals दे 2 चैप्टर Lesson No.1 The Gambling Match इना दे Comprehensive Explanation, Analysis अटे Question-Answers दे वीडियो में तो अड़ना शेयर कर चुक्या हां इसे तरह इसे बुक्ती पहली पोइम Border Guards इस पोइम दी Comprehensive Explanation अटे पैराफ्रेस अटे इस दे Long Answer Type Questions ने उ मैं तो अड़ना लड़ी पिछले वीडियोस दे वीच शेयर कर चुक्या हां ता मनू पुरी उमीद है बच्चे हो के तुसी ये सारे वीडियोस ज़रूर देखे होंगे जेकर तोड़े वीडियोस मिस होएने ता मैं तोड़नू सक्रीन दे टॉप राइट कॉर्णर दे उपर प्लस टू क्लास इंग्लिश इलेक्टिव दी प्लेलिस्ट दा लिंक प्रवाइट कर रहा हां जिस दे उत्ते जाके तुसी ये सारे वीडियोस दी लिस्ट प्रापत कर सकते हों स्टुडेंट्स तोड़ी प्लस फन क्लास जर्रेलिश दा पहला चैप्टर याद करो किस तरह जुड़के पॉइम लिखते ने बिल्कुल कुछ ये से तरह दी पॉइम आज जसी करन चा रहे हैं जिस दा नाम है My Heart Leaps When I Behold तुडेंट्स मैं थे दसना चाहांगा कि ये जड़ी पॉइम है My Heart Leaps When I Behold ये पॉइम विल्यम वर्जवर्थ ने 1802 इसी वी देविच लिखी सी ताथ उसी देख साथ देओं कि उस समय उना दी उमर 32 साल दी सी उस समय विल्यम वर्जवर्थ अपनी सिस्टर डॉरोथ दिनाल रहे सी ये उस समय इंगलेंड देविच एक रीजन है जी पांसतर रंगी पींक एनने प्रेंब नो देखके ना दे मान देविच फेर कुछ विचार आएद अपना पड़े है ना के एना दे अंदर एक ब्लेंड सी थाट एंड इमोशन दा फिर उना ने एसे थाट एंड इमोशन दे ब्लेंड देना ले पोईम लिखी ता ए पोईम 1802 दे विच लिखी लेकिन इस पोईम नो पब्लिश किता गया 1837 दे विच इसनो एक वॉलियम दे विच पब्लिश किता गया जीजदा नाम सी टू वॉलियम इन 1807 ता इस पोईम दे विच इस पोईम नो पब्लिश किता गया इस पोईम नूँ शुरुवात दे विच विलियम वर्जवर्थ ने कोई नाम नी सी दिता, कोई इसनू टाइटल नहीं सी दिता होना ने, इस करके इस पोईम नू काफी देर दा रेंबो पोईम दे नाल नाल जाने आ गया, जे तुसी इसनू सर्च करो इंटरेट दे ता ता नूँ दा रेंबो नादी पोईम विलियम वर्जवर्दी यही मिल दी है, लेकिन साड़े चैप्टर दे विच इस पोईम दा नाम, इस पोईम दा जो पैली लाइन है, माइ हाट लीपस वैन आ बिहोल्ड यह दिता गया है, थोड़ी हिस्ट्री जानन तो बात बद बच्च बिलकुल उसे तरह दी रॉमेंटिक पोईम है, ना रॉमेंटिक पोईम दा मतलब ओ नहीं हुंदा, जो आम मतलब लिया जन्द है, रॉमेंटिक दा मतलब हुंदा है बच्चों, के पोईट ने बहुत ही इमेजिनेशन देना ले पोईम लिखी है, यही लिरिक पोईम है, ल इसनो एक स्टोरी दी तरह, पोईट ने पेश किता है, अते उस दे विच फस्ट परसंड पॉइंट ओफ व्यू दे जरी है, उसने एहे नेरेटिव पोईट पेश किती है, पोईब दी लेंगवेज बहुत ही सिंपल है, जे तुसी आप पढ़ों तो आनो पोईब दा सिंपल म इसनो एक साउंट देन्या, दुझा दूज काय नहीं मिल रहे है बी साउंड देन्या, consum में नहीं मिल रहे हा, C, MAN ये बिगेन नाल मेल खाना है, ता C, A, C sound नाम देनने है, फिर उस तो बाद old आना है, जो के behold वाली sound नाल मिल देनना है, ता पा इसनो A sound देनने है, ते फिर die आना है, die sky दे साव नाल बच्यों मेल खाना है, sound ता पा इसनो नाम देनने है, ता एक्चली इस पोइम दे दो स्टेंजा जाना है, ता इसे तरह साथा दूसरा स्टेंजा है, ता दूसरे स्टेंजे विच देख देनने है, ता उस दी जड़ी last word है, MAN जो के C देनाल देखो, मेल खाना है, बिगेन देनाल, ता पा इसनो C साउंड देने है, इसे तरह B, B साउंड पहला नहीं आई, ता इसनो अपा D कहांगे, अते फिर last line दा last word है, पाइटी, B, पाइटी, same sound है ता पा इसनो D साउंड कहांगे, ता जेकर आसी complete rhyming देखिये, पूरी पोइम दीता है, बंदी है जी, A, B, C, C, A, B, C, D, जो रैमिंग मिल दी है, तेम नहीं मिल दी, rigid pattern है, लेकिन पोइट जो अपना इस कवीता देविच, मैसेज कनवे करना चांदा है, उस देली जो उसने है रैमिंग स्कीम चुनी है, और बहुत ही वदी है, इस अनो आन वाले एक्सपलानेशन दे विच बता चल जाए, पोएम दी स्ट्रक्चर देखन दो बाद, बच्चेव, अपाँ पोएम दी एक्सपलानेशन दे पैराफ्रेस स्टार्ट करते है, ता पहली लाइन है, के माय हाट लीप्स वैन आ बिहोल्ड आ रेंबो इन दा स्काई, माय हाट ली अउडा पाँ देख दें, ता उसननोu ०िहॉल्ड केन दे है, केन हमेरा जडा दिल है, ओहोँ कुदारिया मान लाग जान है, जदो मैं स्काई दे विच रेंबो नू देख देह। ता क। मैं स्काई दे क्या कहता स्काई दे क्याना चाँनन है कोई supもうही क्यों ने जडा क्य कि उस समय 32 यर्जा हो चुक्या सी 22 साल दा इंसान कह रहे है कि जदो ही मैं सकाई दे विच रेंबो नू देख दा है ता मेरा दिल उचलन लाग जानता है खुश होन लाग जानता है चुमन लाग जानता है आम तोरते बच्चे वे जड़ी गल हुन दी है बच्चा जदो रेंबो देख दा है फिर वे इस तरह दिया गला करता है लेकिन 32 साल दा इंसान इस तरह कहे ता सनू थोड़ी जी गल थोड़ी अजीब जी लाग दिया कि उनू भी इस तरह दी फिलिंग आ दिया दूसरी गल थे ईड़चे के इस लाइन दे विच कवी ने के है माई हाट्व लीब्स उपने दिल दिल कर रहे है कि माई हाट्व लीब्स मेरा दिल कुडाढ़िया मारता है जार मारता है हाँ नहीं वा तुरते छालं कॉन favourite दि इंसान मारता है पोईम दी पहली लाइन दे विछ ही परसॉनिफिकेशन यूज होई है तब अच्यों परसॉनिफिकेशन एक लिट्रेरी डिवाइस है जिस दे बारे मैं पहला भी बहुत वारी अपनी पोईम दे विछ जिकर किता है जिकर तुसी ए फिगर ओफ स्पीच है इना नो तुसी चंगी तरह समझना चाने हो ता मैं तो अनू सक्रीन दे टॉप राइट कोऊनर दे ओपर अपनी पढ़ाई होई एक पोईम दा लिंक दे रहे है जिस्ते जाके मैं हे सारियां जो फिगर ओफ स्पीच है तो अनू बहुती इजी टंग दे विछ एक्स्प्लें किती है ने तुसी ए उसनु जाके समझ सागदे हो ता इथे परसॉनिफिकेशन यूज होई है उते नाल इनाल बच्चे उते एसुनेंस वी यूज होई है एसुनेंस की हुंदी है कि जदो एक वाउल दी आवाज बार-बार आंदी है ता सी उसनु कहने है कि उस लाइन दे विछ एसुनेंस यूज होई है जमें तुसी देखो एथे लीप्स ए दी आवाज आई है फिर बिहोल्ड दे विछ फिर ए दी आवाज आई है ता लीप्स वाल दे विच जड़ी आवाज है क्योंके वाल दी आवाज बार बार यूज होई है तासी कहने है कि इस लाइन दे विच एसुनेंस भी यूज होई है एक और चीज तुसी बच्चों आथे नोट करो कि बिछोल शवद कभी ने यूज किता है कई वरी ना जदो मैं लाइन पढ़दा हुना है थोड़ी तेज़ी दे नाल था पहली वरी मैंनो एथे होल्ड लगया के माई हार्ट लीपस वैन होल्ड रेनबो इंदा स्काई कई वरी आप तेज़ी नाल पढ़दा है इस तरह लगदा है फिर मेरे दिमाग चाया के जदो एक बच्चा होवे ता ओवी ना जदो रेनबो नो देख दा है ता वो अपनी हत्थां देविचे उसनो पकड़न दी कोशिश करदा है बच्चा जदो छोटा हुन दा है यहां बहुत गलां करता है हो हला के रेनबो उस्तो बहुत दूर हुन दी है उस तो फड़ी नी जान दी ता फिर मनु लगए के शायद कभी ऐसे करके उसने बिहोल्ड शबद यूज करे है क्योंके वो होल्ड वाली जड़ी फीलिंग है उस अट्ड़ेच लायके आना जाना है जिस तरह के मनु लगए आ जिए उसनों पकड़न दी कोशिश करदा है, हलाके hold दा मतलब पकड़ना होंदा बच्चे ओ, लेकिन behold दा मतलब चेंज हो जानदा है behold दा मतलब होंदा है, जिमें के मैं पहला दस्य है कि कोई unusual जी चीज, कोई असदारन जी चीज नों जाद आपा देख देया है, उसनो behold कहने है, तएथे कभी तो अनू every feeling तो अटे अंदर लेके आना चांदा है, के nature दिया खुरसूर चीजा नों देखके ना साणू उसनों पकड़न दी जग्यास सावी आन्दी है अब बिहोल्ड वाला जड़ा शबद है कभी ने बड़ा ही सो समझ के मेरे ख्याल ची लिखे है हलाके वो इस जगा थे बिहोल्ड दी था थे होर भी वो सारे वर्ड्स हैं जो के देखन देली इंग्लिश देविच यूज होंदे हैं लिख सागदा सी लेकिन ही के मेरी थिंकिंग है जो मैं तो अर्नाल शेयर किती है बच्चेों जेकर तुसी देखों ता पहली लाइन दे विच पोईट ने ने नेचर इमेजरी यूज किती है नेचर इमेजरी कि हो दूज है कि जदों पोईब दियां लाइना पढ़के सानू नेचर धाते आना जे नेचर देख किसे दृष धाते आना जे तासी ऐ कहने है कि आँधी दासी ऊथिक मतलब आ बचले ए शी यूज चले ओकर चले लेक्किय। जिमें कि पोईट ने सनु केहा कि स्काय देव पर रेंबो देखके मैं बहुत खुश होना है ता साड़े दिमाग दे विच भी हो रेंबो सतरंगी पिंग दा ख्याल लंद है ता सी कहने है कि पहली लाइन दे विच पोईट ने नेचर इमेजरी यूज किती है जेकरी कल तुसी होर नोट करूं ता पहली लाइन दे विच देखो पोईट ने कॉलन यूज किता है आम तोर्थे तुसी कॉमा पाया देख देऊ लेकिन एथे कॉलन लग गया हुए है ओधा रिजन यह है कि कभी आन वाली लाइन दे नाल इस लाइनों रिलेट करना चांदा है ता असी जड़ियां इस तो अगलियां लाइन जहां पढ़ते हैं फिस अनों पाता लागजेगा कि कभी क्याना की चांदा है जिस तरह मेरी लाइफ जदो शुरू हुई एदा मतलब हो हो चाइल हुट दी गाल कर रहे है कि जदो मैं बच्चा सी जदो मैं जनम लिया मैं अपने बच्पंच सी सो वाजी बिल्कुल एदान दा ही सी ओदों भी मैं याद करो तान मैं दस्या सी कि कभी ने इही पोईम कदों लिखिया जदो 32 साल दा सी 1802 इसी दे विच एपोईम लिखी गई है ता ओहो पहली लाइन दे विचे गल एही कर रहा सी कि मैं जदों भी रेनबोन देख दा है ता मैं बड़ा खुश हुन है ते बिल्कुल एसे तरान दी ही खुशी मननों ओदों मिल दी सी जदों मैं बच्चा सी दूसरी लाइन दे विचे गल कर रहे है कि जदों मेरी लाइफ शुरू हुई जदों मैं चाइल हुट दे विच सी बिल्कुल ओदों भी में ही सी So was it कि मैं ओदों भी रेनबोन देख के बहुत खुश हुन दा सी So is it now I am a man जदों मैं बच्चा नी है मैं 32 साल दा एक ग्रोन अप परसन है जदों मैं एक वड़ा इंसान है मैं बच्चा नी रहा लेकिन आज भी मेरी फिलिंग हो ही है So is it कि आज भी मैं नेचर दी इस रेनबोन देख के इस अबजेक्ट मुँ देख के बहुत खुश हुन ने बच्पंच सी ओदों मैं बड़ा खुश हुन दा सी रेनबोन देख के आज मैं वड़ा बन गया मैं बन गया बच्चे तों आज भी मैं पूरा खुश हुन ने इस रेनबोन देख के So be it When I shall grow old I shall grow old Grow old दा मतलब हुन दा बच्चे ओ बजर्ग होना के जदों मैं बजर्ग हो जूँगा उस समय वी मेरे अंदर एहो जिया फिलिंग्स ही रेन गिया के मैं रेनबोन देख के ओमें ही खुश हुन गा जिमें आज हुन है या जदो मैं बच पंच हुन दा सी और let me die जेकर जिहा नहीं हुन दा थे देखो और लागया जेकर ये चीजा नहीं हुन दिया के मैं जदो बजर्ग होंगा उस समय भी मैं नेचर नूँ इंजवाय नहीं कर पाऊंगा ता फिर मेरा मर जानई थीक है let me die मतलब जेकर मैं नेचर नूँ इंजवाय ना कर पाया ता मनूँ ओदे नालों मर ना पसंद है इस दे विचना कवी ने एज इमेजरी यूस किती है जिस तरह मैं पहला तो अडेनाल जिकर किता सी नेचर इमेजरी दा पहली लाइन दे विच देखो जद उसी पढ़ दे है ता सानू नेचर दी किसे एक चीज rainbow दाते आनांद है लेकिन एना लाइना दे विच सानू एक इंसान जदो जनम लेंदा या उदी death हुन दी है ता सानू ओ सारियां चीज़ांदा पता लाद है तो किस तरह जड़ी दूसरी लाइन दे विच मैं पहली दास चुकिया कि childhood दी गल तीसरी लाइन दे विच ओस दी youth दी गल जदो हुजवान हुए इसे तरह जड़ी चोथी लाइन है फूर्थ लाइन है ओस दी old age दी गल जदो बज़र्ग होजेगा ति जदो बज़र्ग हो तो बाद देखो हर इंसान दी डेथ भी हुंदी है ता death हुंदी भी गल उसने पंजवी लाइनच किती है ता जेकर तुसी देखो बच्चे ओ childhood, youth, old age, death इसारी चीजां किस दास दियाने इसारी चीजां एज इमेजरी नु दास दियाने कि कभी ने अथे इक इमेजरी पेश पेश किती है जो age ना related है अते इस देविच न उसने अपना जड़ा time है उसने भी बड़ा खुबसूरती ना पेश किता है देखो जड़ी so was it when my life begin है ए लाइन पास नु दरसां दिया उस दे, so is it now I am a man, youth दी गल कर रहे है, अज दी गल कर रहे है ता इस दे present नु दरसा रह ते फेर उस दो बाद अपनी death दी गल रहे है future दे विजद होएगी ता जेकर तुसी देखो ता उसने अपने life देना पड़ा मां दी किनी सोनी तरीके नाल description दीती है क्यो हो life दे हर पड़ा आते nature देनाल जुड़ा रहना जान दा है, जेकर उस इहां नहीं कर पान दा ता उस दा व ते वन दा व ते वं दा व एह हैं consonant दी sound है ता इक consonant दी sound बार बार आ रही है ता असी कहांगे क्या थे एलिट्रeTION यूज होई है जेकर तुसी सेकेंड थर्ड ते फोर्थ लाइन देविच बच्यों देखो ता इक वर्ड बार बार आ रहे है ते बिल्कुल टाट चा रहे है ओ वर्ड है सो देखो सो वाज इत वेन माई लाइफ बिगेन, सो इस इत नाओ I am a man, सो बी इत वेन I shall grow old तर सो वोर्ड बार-बार आ रहे है English डेविच जadओ इस तरह रहा हो दो कि कोई वर्ड बार-बार आ रहना है, लाइन दे रह दा Dinge छूरू छ नगाता रहना है ता सी उसनो अनाफरा कहने है, तै अते अनाफरा यूज होई है इस दे बारे बच्चेव तो अनू ज्यादा जानकरी जदो तुसी वड़ियां क्लासी से जाओंगी ता तुमनू ज्यादा अच्छा पता चलेगा इस तरह बच्चेव फिफ्थ लाइन दे विच जे तुसी देखो और लैट में डाई इकदम पोईट अपने विचार चेंज कर देंदा है देखो पहला हो रेंबो दे बारे दासरे है अपनिया प्राणियां गल्ला बारे दासरे है अपनी फ्यूचर बारे भी दासरे है लेकिन एकदम हो कहना है कि जे कर जया नहीं हुनदा तो मनुँ मरना पसंदा है तो सानु आए लाग दा है कि कभी कुछ ज्यादा बोल गया है ना मरंदी गल करना गया एकदम तासी एक इंग्लिज दा वर्ड यूज कर दे हैं हाइपरबली ता एथे हाइपरबली यूज होई है क्योंकि एकदम कभी थोड़ी जी ज्यादा गल कर गया ता असी उसनू एथे हाइपरबली कहांगे ता बचो जड़े अनेफरा ने या हाइपरबली है ए दे बारे तो इसनू दूसी थोड़ा जा चंगी तरह समझने है ता सेवंथ लाइन इस पोइम दी सब तो इंपोर्टन लाइन है जी दा चाइल इस फादर ऑफ दा मैन ए लाइन बहुत ही ज्यादा मशूर होई है बहुत ज्यादा इस दे बारे प्रिटिक्स ने लिखे है इस लाइन नू इस लाइन दे विच कहा रहे है कि जड़ा बच्चा है ओहो मैन दा फादर है दा चाइल इस फादर ऑफ दा मैन उन्हूने लाइन सुनके ना सनू थोड़ी जी जी अजीब जी गाल लाग दिया कि आम तो रुदिता चाइल दा फादर मैन होंदा है लेकिन एथे चाइल्ड गुआ मं दा फादर कि हगय है, एक विड़तः पास आपने से नजर आंद है कि कभी ज्यना कि चैंद है, अथे भच्छयो आसल आपाक्ष एक पराडाओक्स से बनाके साधेली छढूता है पराडोक्स की हुन दा बच्चे पंजाबी चाप पाउनू विरोधा पास कहने है कि जो दो दो ओपोजिट आइडियाज सानू देखनू मिल देए दो परसन हुन तो उना दे अलग लग विचार हुन किसे भी लाइन नू पढ़के तासी उसनू पराडोक्स कहने ता ए पूरी लाइनी पराडोक्स है जिस तविच कवी ने कहा है कि चाइल्ड मैं दा फादर है उन जो तुसी एथे देखो ता इस लाइन दे विच कवी ने मेटाफोव यूज किता है मेटाफोव के में यूज हो गया के चाइल्ड नू वुडवी फादर केहा गया एक तरीके देनाल के चाइल्ड जड़ा मैं दा फादर है वुडवी फादर ता इदा मतलब हो गया के चाइल्ड नू वुडवी फादर देनाल होन वाले पिता देन compare किता गया है, तांसी एक ऐसा देया है, कहते metaphor भी यूज होया है, एक लाइन हो ना समझ के सानु थोड़ा जा गल कलीर नहीं होंती, लेकिन जदो सी अगली अठ्मी ते नौवी लाइन पढ़ देया है, ता फेद सानु गल कलीर हो जान दिया है, कभी कहना की चांद है, अठ्मी लाइन दे विचो कहनद है, and I could wish my days to be bound each to each by natural piety, कहनद मैं विश करदा है, मैं हे आस करदा है, मैंनू हे यकीन है, कि जड़े मेरे आन वाले दिनने, my days to be, जड़े मेरे दिनने, ओ एक दुझे नाल इस तरह बनने होंगे, bound each to each, एक दुझे दे नाल, इसे तरह बनने ह कि मैं by natural piety, natural piety दा मतलब एथे की होया, बच्यो, देखो, nature तो था natural बन्द है, लेकिन piety दा मतलब एथे, तुसी reverence कह सगदे हो, जिसनों कि तुसी पंजाब बच्यो, सतिकार भी कहने हो, तो यह कहना चंद है, कि इसे तरह दा जड़ा मेरा nature परती सतिकार है, वो इसे तरह जुड़िया रहे, मैं यह चानना है, कि मेरे जो दिन है, जिसन्दिगे दे, वो इसे तरह बतीत हो, तब चो एक तरिक के नाल तुसी ए देखो, कि पहला, जो असी पहली दुजी लाइन पड़िया, वो देविच नेचर नू इंज्वाय कर रहे है, अपनू पढ़के पता चलता है, कि जो भी स्काई देविच और रेंबो देख देख दा, वो बहुत ही ज्यादा खुश हुनता है, लेकिन लास्ट लाइन देविच, वो दी थिंकिंग, इंज्वायमेंट नालों किते आगी, रेवरेंस दे तरफ आगी, सतिकार दे तरफ आगी, अथे सनू यह पत अन ब्रोकन चेन, जोगों एक चीज दूसरी चीज ना ललडी वार जुड़ी हां, जिसते लड़ी हां थार कि लगातार चली जांएं, लाइकिन घाल कार रहा है, नेचर परती जड़ा मेरा है पयार ते सितुकार, नेचर प्रोकन है, यह ऑट अट दूड़ा नहीं है, यह जिवें मेरी लाइफ बीद दी जा रही है, ए उसे तरह चलदा जा रहे है, मेरा नेचर परती सितकार. Students, आप पाए है, अठमी ते नोवी लाइन दो में समझ के, दुबारा सतमी लाइन वाल आने है, कि एथे उन राइटर क्याना की चान्द है, ता राइटर ने कहा है ना, दा चाइल्ड इस पादर ओफ दा मैन, के बच्चा मैन दा फादर है, एक पराडॉक्सिकल स्टेटमेंट है, विरोधा पाज दी स्टेटमेंट है, लेकिन एथे कभी एक एना चान्द है, के चाइल्ड हुन्दे हुए, जो इनसान अपने अंदर जिद्दा दे पाव लेकिया आन्द है, जेकर ओहो वदिया पाव हूनगे, नेचर दे प्रती चंगे पाव हूनगे, ता ओहो उसे तरह जारी रेंदेने, ज़दों हो वड़ा बन जान्द है, इक तरह नाल, कभी एक एना चान्द है, के चंगे पाव नेचर दे प्रती अधर वाले पाव, सत्यकार वाले पाव, उन्दा भचपन से खान्द है, जेकर अशी भचपन दे विच नेचर नाल जुड़ना सिख जी ए, ता सी वढ़डा होगे वी जुड़े रहांगे नेच प्रवानी करनी ते फेर ओही नेचर नाल सी ओही कुछ करांगे जो आजकल इंसान नेचर नाल कर रहे है उसनू खराब कर रहे है तेहे केडी लाइन कवी ने लिखिया बच्चियो बहुत ही देखनों बड़ी सिंपल लाइन लग दिया है बड़ी सदारंजी लाइन लग दिया लेकिन जदो अपा इसनू डीप समझन दी कोशिश कर देया है तास आजनू पता लाद है कि कवी क्याना की चन्द है नेचर नाल जुड़ना बंदा भचपन तो शिखदाई, ते उस नू बचपन सखणदाई, के नेचर नाल किमें जुड़ाया जंदा, देखो असी भचपन दे विचि नेचर नू दे खके कदाडियां मार दे आ, असी परबता नू देखके बड़े खुश होने है, सतरंगी पींग नूं रेंबो नूं देखके नदिया चरनेया पंचियाँ नूं देखके असी जानवरों देखके किन्य खुश हुन्य अप आप नचे दे फिर दे आने ы ची जाननू देखके लेकिन एक आप असी वड़े होके नहीं कर दे ते ए बच्चे ओ एक जड़ी लाइना सत्मी इस दे विच कवीदा कहन दा मतलब ए है जियां, दा याद विडियोस को मतलब प्रूम स्वे लिच के जाते». ताह ताहनू CLASS 12 दियां सारियां वीडियोज मिल जानगे इसे तरह तूसी बाकी CLASS 11 ओनादी प्लेइलिस्ट टे था के सारियां वीडियोज प्रापत कर सकते हो आते इसे तरह मैं CLASS 11 CLASS 12 दियां grammar दियां वीडियो लिस्ट बनाई होई है ता ओ सारी यां वीडियोस ता अनू प्रापत हो जानगी है ते एक प्लेइलिस्ट English Elective Class 11 दिवी है ते ओस देविश ता अनू सारी यां Class 11 दियां प्लेइलिस्ट प्रापत हो जानगी है ता मैं ता अनू सारे अनू अपील करदा है के एक वार तुसी दीपक सूद Love Learning to Lead चैनल ते जरूर विजट करो ता स्टुडेंट्स पूरी पोईम नू समझनतो बाद अपा एक वारी फेर पहली लाइन ते आने है के माई हार्ट लीप्स वैन आ बिहोल्ड आ रेन्बो इंदा स्काई एक जड़ा rainbow शबद है बच्चेव एक तरीक के देना बच्चेव सिंबल है हमने एक कादा सिंबल है सिंबल ओफ नेचर कह दो देखो बच्चेव नेचर था बहुत बटी है नेचर चो बहुत सारी चीजां आ आ दिया है जमें के मैं पहला मिदसे है उसदे विच clouds वियांदे है rainbow वियांदे है चरने वियांदे है नदियां, परबद ए सारा कुछ आनदे है लेकिन rainbow उसदे एक छोटा जापाट है लेकिन एथे rainbow जड़ा है और पूरे nature नू रिपरजेंट कार रहे है एथे मतलब ए नहीं है कि सिरफ कभी rainbow नू देख की खुश हुंदा है या उसदे प्रती ही सतिकार वाले पाव राख दा है नेचर दी हर चीज बारे उसदे एसे तरह दे विचारने एता पहली लाइन दे विच देखो उसने सिरफ enjoyment दी गल किती सी कि जदो हो rainbow नू देख दा है तो बहुत ज़्यादा एंज्वाइ कर दा है लास्ट लाइन दे विच बच्चेओ उसने enjoyment दी गल नी किती उसने spiritual self दी गल किती है एथे हो enjoyment तो किदर चला गया एथे हो nature दी पुझा करनवल चला गया याद करो बच्चेओ ऐसी introductory पैरे दे विच इक लाइन पड़ी सी जिज दे विच आसी देख्या सी के कवी अपनिया कवितामा दे विच सिरफ nature दे प्रती इंज्वाइमेंट दी गल नी करदा ओहो nature दे सिक्रेट दी गल करदा है बहुत ज़्यादा जुड़ा है तो अथे वही गल्थान देखन दी बच्चेओ मिल दी है अथे नेचर दे लिए एक तरह एन इंबोडिमेंट ओफ गॉड वी है क्योंकि एद्दान दे विचार जड़े अपा किस दे प्रती रख दें इस तरह दे विचार आसी किसे गॉड दे प्रती रह दें अथे कवी दे लिए नेचर की है एक इंबोडिमेंट ओफ गॉड है इंबोडिमेंट दा मतलब हो गया सुरूप के परमात्मा दा सुरूप है नेचर उस दे लई तो शुडेंट ऐसे दे नाली साथी पोईम दी comprehensive explanation दी paraphrase खतम हों दी है मैं अपने वोलोओ पुरी कोशिश किती है बच्चेओ के तानू यह चोटी जी पोईम है हार इक आसपेक्ट दे जरिये तानू clear कर सकां उमीद है बच्चेओ के मैं अपने कोशिश दे विच काम्याब जरूर होया होंगा जेकर फिर भी तोड़ा कोई question है था तुसे मैंनू comment section दे विच पुछ सक दियूँ वीडियो दे एंट ते मैं तो अपने दोरा बनाए हुए plus to English elective दे होर बहुत सारे वीडियो दे link प्रवाइड कार रहां नेक्स्ट वीडियो दे विच अपने एसे पोइम दे long answer type questions नू कवर करांगे जी फिर मिल देयां तन्वाद